Hi friends, welcome to my channel Mamma and baby care. आज हम बात करेंगे बच्चे के वज़न के बारे में। गर्भ में स्वस्थ बच्चे का वज़न कितना होना चाहिए, तो वीक बाय वीक मैं आपको बताऊंगी कितना वज़न आपके बच्चे का होना चाहिए। इससे आपको पता चल जाएगा बच्चे का वज़न सही है या कम है, तो इम्प्रूव करने की ज़रूरत है या नहीं। आप वीडियो में ध्यान से देखिएगा। अब सबसे पहला अल्ट्रासाउंड होता है हमारा आठ हफ्ते में, सबका नहीं होता पर डॉक्टर्स करा देते हैं आठ हफ्ते में भी। तब बच्चे का वज़न रहता है एक ग्राम। इसके बाद हमारा जो बच्चे का अल्ट्रासाउंड होगा ट्वेल्व वीक्स में, जो आपका तीन महीने का अल्ट्रासाउंड होता है, उसमें आपके बच्चे का वज़न होना चाहिए चौदह ग्राम। इसके बाद ट्वेंटी वीक्स में अल्ट्रासाउंड होता है, यानी कि पाँच महीने में, पर कभी-कभी सत्रह या अठारह वीक्स में भी अल्ट्रासाउंड होता है। तो सत्रह वीक्स में आपके बच्चे का वज़न होना चाहिए एक सौ चालीस ग्राम। अगर अठारह हफ्ते का अल्ट्रासाउंड है तो एक सौ नब्बे ग्राम। और बीस हफ्ते के अल्ट्रासाउंड में, यानी कि ट्वेंटी वीक्स का जो अल्ट्रासाउंड है, तीन सौ ग्राम बच्चे का वज़न रहना चाहिए। इससे ज़्यादा होगा तो अच्छा है, इससे कम नहीं होना चाहिए। थोड़ा बहुत कम चलेगा, पर अगर ज़्यादा कम है तो आपको वेट इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। अब पच्चीस सप्ताह में बच्चे का वज़न होगा छः सौ साठ ग्राम। और एक अल्ट्रासाउंड होता है एट्थ मंथ में, यानी कि सात महीने पूरे होके भी ultrasound, colour Doppler ultrasound doctor करा देते हैं। तो थर्टी वन वीक में बच्चे का वज़न होना चाहिए डेढ़ किलो, वन पॉइंट फाइव के जी। तो डेढ़ किलो रहेगा तो अच्छा, डेढ़ किलो से कम नहीं होना चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट है थर्टी फोर वीक्स में बच्चे का वज़न होगा टू पॉइंट फोर के जी। और जो महत्वपूर्ण अल्ट्रासाउंड है, यानी कि नाइन मंथ, थर्टी सिक्स वीक्स में, यानी कि आपके छत्तीसवें सप्ताह में जो होता है अल्ट्रासाउंड, वो होना चाहिए टू पॉइंट सिक्स के जी से अबव बच्चे का वज़न। अब अगर बच्चा अभी भी ढाई किलो से कम का, यानी कि दो किलो आपका वज़न है छत्तीस सप्ताह में, तो फिर वज़न कम है, एटलीस्ट ढाई किलो होना चाहिए और उससे ऊपर रहेगा तो भी अच्छा है, पर कम नहीं होना चाहिए। अगर चार्ट में आप देख रहे हैं, जैसे कि आपने सारे वीक्स सुन लिए, इन वीक्स में अगर आपके बच्चे का वज़न कम लग रहा है आपको, जो मैंने वज़न बताया थोड़ा कम है तो चलेगा, पर अगर ज़्यादा कम आपको थोड़ा डिफरेंस दिख रहा है, जैसे कि ग्राम्स में ज़्यादा डिफरेंस दिख रहा है, तो आप वेट बढ़ा दीजिए। अभी से वेट बढ़ाने वाली चीज़ें खाइए, जैसे कि आप अनार लीजिए, अनार जितना लेंगे वेट जल्दी बढ़ाता है। पनीर खाइए, दूध अगर आप एक टाइम पी रहे हैं तो दो टाइम पीजिए दूध, दही लीजिए। तो फैट बढ़ाने वाली चीज़ें आपको लेनी है, तो वज़न बढ़ जाता है, इसमें चिंता की बात नहीं है। बस आपको वज़न में ट्रैक रखना है कि बच्चे का वज़न अच्छे से बढ़ रहा है, ग्रोथ सही हो रही है या नहीं, वज़न से हमको पता लग जाता है। तो वज़न कम है तो आप डाइट बढ़ा दीजिए, और अगर वज़न ज़्यादा है तो डाइट थोड़ी सी कम कर दीजिए। तो बस ये आपको करना है, तो इससे आपका बच्चा जो है हेल्दी पैदा होगा। और हेल्दी ही चीज़ें आपको खानी प्रेगनेंसी में, जितना हेल्दी खाएंगे तो बच्चा डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट हेल्दी ही होगा। तो I hope आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आए। पसंद आए तो please like, share and subscribe my channel.